टीवी पर गोपी बहुं से घरगर में पहचान बना चुकी एक्ट्रिस देवोलीना भट्टाचार जी प्रोफेशनल से परसनल लाइफ तक को लेकर चर्चा में बनी रहती है। एक्ट्रिस ने अपने करियर में कई शोज में काम किया है। हालांकि देवोलीना को पहचान टीवी शो साथ निभाना साथिया में गोपी बहुं बनकर ही मिली है। साल 2022 में एक्ट्रिस ने अपने बॉइफ्रेंड शाहनवाज शेक से शादी की थी। देवोलीना ने अपनी शादी से हर किसी को हैरान कर दिया था। शादी के बाद देवोलीना काफी ट्रोल हुई थी। साथ ही पिछले कई दिनों से अपनी प्रेगनेंसी को लेकर सुर्ख्या बटोरी रही है। हाल ही में न्यूज 18 की रिपोर्ट के मुताबिक एक सूत्र ने बताया है कि देवोलीना के प्रेगनेंट होने की अफवाहे सच है और एक्ट्रिस प्रेगनेंसी के शुरुवाती दिनों में है। सूत्र ने बताया कि वह प्रेगनेंट है लेकिन वह अभी इसके बारे में अनाउंस नहीं करना चाहती। देवोलीना अपनी परसनल लाइफ को लाइम लाइन से दूर रखना पसंद करती हैं और इसलिए वह अभी अपनी प्रेगनेंसी को मीडिया अटेंशन नहीं देना चाहती हैं। लेकिन जब भी उन्हें लगेगा कि सही समय है वह फैंस को गुड न्यूज शेर करेंगी। सूत्र ने कहा कि परसनल चीजों की वज़ह से देवोलीना अभी इसका खुलासा करने की प्लानिंग नहीं बना रही है। देवोलीना की प्रेगनेंसी की खबरें पिछले महीने तब सुर्खियां बनी जब यूजर्स ने उनकी कुछ सोशल मीडिया तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगाया की एक्ट्रिस प्रेगनेंट है। या परिवार तक पहुँचने से पहले इन सब चीजों को खत्म कर दूँ। सोशल मीडिया के बढ़ते ट्रेंड के साथ लोगों को लगता है कि वे कुछ भी और सब कुछ लिख सकते हैं। प्रेगनेंसी की अफवाह पर इंटरव्यू में देवोलीना ने ये भी कहां कि उनकी परसनल लाइफ के बारे में जानकारी लेने के लिए कॉल या मैसेज से उन्हें परेशान न करें। और कहां कि अगर शेर करने के लिए कुछ भी है तो वह समय आने पर ऐसा करेंगी। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करे शेर करें। और ऐसी ही दिलचस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।